दोस्तों, आज के वीडियो में मैं जो भी प्रश्न लेकर आया हूं ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपको हर किसी एग्जाम में आसानी से देखने को मिल जाते हैं। ये क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत इजी होते हैं, लेकिन जब तक समझ में नहीं आते हैं तब तक ये बहुत कठिन लगते हैं। तो आज के बाद इस तरह के प्रश्नों का टंटा मैं हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। सीता ने किसी परीक्षा में 180 अंक प्राप्त किए और वह 30 अंक से फेल हो गई। यदि परीक्षा का उत्तीर्णांक 30% हो तो परीक्षा का कुल पूर्णांक क्या होगा? प्रश्न को ध्यान से समझ लीजिए। जो हमारी माता सीता है उसने 180 नंबर तो प्राप्त कर लिए, 180 अंक प्राप्त किए और वह 30 अंक से फेल हो गई। मतलब कि यदि उसको 180 के अलावा 30 नंबर और आ जाते तो वो पास हो जाती, और पास होने का यानी जो उत्तीर्णांक का प्रतिशत है वो कितना है, 30% के बराबर है। तो बस हो गया आपका क्वेश्चन सोल्व। इनका टोटल कर लीजिए, 210 बराबर 30%। यहां से काट दीजिए, 30 से ये कट जाएगा 7 बार, यानी 1% का मान 7 आ गया। तो 100% का मान कितना हो जाएगा भाई, 700। और कोई भी चीज अपने आप में 100% होती है, तो यहाँ पर कुल पूर्णांक पूछा था तो कुल पूर्णांक कितना हो गया, 700 का हो गया। ये हमारे आंसर हो गए। जी हाँ, यही आंसर है। बस 10 सेकंड के अंदर आपका सॉल्व हो जाएगा। देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। सीता ने किसी परीक्षा में 20% अंक प्राप्त किए। कितने प्राप्त किए भाई? उसने 20% अंक प्राप्त किए और वह 72 अंक से फेल हो गई। मतलब यदि 20% के अलावा उसके 72 नंबर और आ जाते तो वो पास हो जाती। यानी अब ये आंकड़ा पास का बन चुका है, यानी उत्तीर्णांक का बन चुका है। और यदि परीक्षा का उत्तीर्णांक 30% हो, यानी परीक्षा का जो उत्तीर्णांक है वो 30% के बराबर है। अब देखिए यहाँ पर दोनों, इधर संख्या थी इधर प्रतिशत थी, लेकिन यहाँ इधर भी प्रतिशत आ गई भाई, इधर भी प्रतिशत आ गई, तो घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है मेरे दीवानों। बस जैसा आपको मैं बताता हूँ वैसा वैसा करते जाना है, कुछ नहीं करना भाई। Percentage की दोस्ती Percentage से करवा देंगे। तो इधर तो बचा 72 और इधर हम इसको लाएंगे तो ये हो गया भाई हमारा 10%। परीक्षा का कुल पूर्णांक पूछ रहा है तो 10% को 10 से गुणा कर देंगे तो ये 100% हो गया, और इधर भी 10 से गुणा करेंगे क्योंकि इधर किया है तो इधर भी करेंगे, तो कुल पूर्णांक हमारा कितना निकल के आ गया प्यारे लोंडो, 720। मजा आएगा, मैं कह रहा हूं कि मजा आएगा आपको। और आज के बाद ऐसे प्रश्नों का हमेशा के लिए टंटा खत्म होने वाला है। चलिए आगे का और क्वेश्चन देखते हैं। प्रीति, हाय हाय, प्रीति ने किसी परीक्षा में 40% अंक प्राप्त किए जो उत्तीर्णांक से केवल 30 अंक अधिक थे, मतलब कि लड़की पास हो गई है भाई। अब कितने प्राप्त किए उसने? 40% प्राप्त किए। अब इस 40% में कौन छिपे हुए हैं? ये 30 अंक छिपे हुए हैं। मतलब अगर 40% में हम 30 को माइनस कर देते हैं तो ये हमारा उत्तीर्णांक के बराबर बन गए, यानी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स बन गए। और यदि परीक्षा का उत्तीर्ण प्रतिशत 30% है, मतलब अब ये 30% के बराबर हो गया। अब इधर 40 बड़ा है, इधर 30 छोटा है, तो इस बार दोस्ती इधर लाके करवानी पड़ेगी। तो 40 में से 30 गया तो भाई 10% बचा, और ये माइनस तीस को इधर भेजोगे तो ये हो गया प्लस का 30। अब पूछ रहा है तो बताओ प्रीति ने कितने अंक प्राप्त किए? तो भाई प्रीति ने कितने अंक प्राप्त किए हैं प्यारे बच्चों? 40% अंक प्राप्त किए ना, तो 10 को हम 4 से गुणा करा देंगे तो 40% हो गया, और इधर 4 से गुणा किया है तो इधर भी तो 4 से गुणा करना पड़ेगा ना। तो बताइए 120 अंक प्राप्त किए भाई प्रीति ने। लग रहे हैं ना इजी? मैं कह रहा हूं कि इजी क्या, बहुत इजी लगेंगे, अभी देखते जाओ आप। और आज के बाद ये प्रश्न आपका किसी भी कंडीशन में छूटेगा भी नहीं और छोड़ना भी नहीं है, और छोड़ दिया ना तो फिर मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखा है ना तो अनसब्सक्राइब करके भाग जाओ, फिर नहीं समझने वाले आप। हाय संगीता, संगीता ने किसी परीक्षा में 25% अंक प्राप्त किए, परंतु वह 40 अंक से फेल हो गई। संगीता ने देखो कोशिश तो करी, कितने परसेंट प्राप्त किए? 25% प्राप्त किए, लेकिन बेचारी फिर भी फेल हो गई। यानी अगर 25% के अलावा उसके 40 नंबर और आ जाते, 40 से फेल हुई ना, मतलब 40 नंबर और आ जाते तो वो पास हो जाती। यानी अब ये आंकड़ा किसका बन गया? पास का बन गया, मतलब मिनिमम क्वालिफाइंग का बन गया। अब आगे देखते हैं, उसी परीक्षा में अंशुल ने 40% अंक प्राप्त किए। अंशुल भैया 40% प्राप्त कर रहा है, जो उत्तीर्णांक से 35 अंक अधिक थे, मतलब इसने 35 अंक ज्यादा ले लिए 40% प्राप्त करके। तो हम इसमें से 35 माइनस कर देंगे तो अब ये भी मिनिमम उत्तीर्णांक के बराबर हो गए। अब ये भी मिनिमम उत्तीर्णांक हो गया, ये भी मिनिमम उत्तीर्णांक हो गया, इसलिए मैंने यहाँ बीच में बराबर लगा दिया। अब 25% को पहुंचाएंगे इधर और 35% को लाएंगे इधर, तो 40 और 35 कितना हो गया प्यारे बच्चों? 75 हो गया। और इधर हम 25% घटाएंगे तो ये हो गया 15%, 15 एकम 15 और 15 5 75, एक परसेंट का मान 5 निकल के आ गया।
तो बताओ परीक्षा का कुल पूर्णांक क्या है? अब कुल पूर्णांक का मतलब 100 परसेंट, इधर हमने 100 से मल्टीप्लाई किया तो इधर भी हमने 100 से मल्टीप्लाई करना है, तो कुल पूर्णांक 500 का आ गया। तो आ रहा है ना मजा। अब चलिए कुछ क्वेश्चंस और देखते हैं इसी पैटर्न के, थोड़े से हार्ड है लेकिन आपको इजी गोइंग समझ में आएंगे और आपका अब परीक्षा में इस तरह का सवाल नहीं छूटेगा, ये मेरी गारंटी है। चलिए देखते हैं। किसी परीक्षा में राम ने 30 परसेंट अंक प्राप्त किए। कितने परसेंट प्राप्त कर रहा है राम भैया? 30 परसेंट, और वह 15 अंकों से फेल हो गया। मतलब यदि 30 परसेंट के अलावा 15 नंबर और आ जाते तो वो पास हो जाता। जब भी फेल हो जा हो गया यानी यानी कम पड़ गए, मतलब 15 नंबर उसके कम पड़ गए 30 परसेंट प्राप्त करने के बाद भी, तो ऐसे में जुड़ता है, और ज्यादा प्राप्त कर लेता है तो वो हम घटा देते हैं। देखो उसी परीक्षा में श्याम ने 40 परसेंट अंक प्राप्त किए। देखो श्याम भैया 40 परसेंट अंक प्राप्त कर रहा है, जो उत्तीर्णांक से 20 अंक अधिक है, मतलब इसने 20 ज्यादा प्राप्त कर लिए तो ज्यादा को हम घटा लेते हैं। अब ये दोनों उत्तीर्णांक बन गए, इसलिए मैंने बीच में बराबर लगा दिया। 30 की दोस्ती 40 से और 20 की दोस्ती 15 से, तो 15 और 20 कितना हो गया भाई? 35 हो गया। और इधर 40 परसेंट में से 30 परसेंट माइनस होगा तो बच गया 10 परसेंट। तो बताओ परीक्षा का पूर्णांक क्या है? तो प्यारे बच्चों परीक्षा का पूर्णांक 100 परसेंट होता है, यानी 10 से मल्टीप्लाई किया तो इधर भी तो 10 से मल्टीप्लाई करना होगा ना। तो 350 कहीं नजर आ रहा है कि आपकी प्यारी प्यारी आंखों को ये रहा, तो यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। एक परीक्षा में एक छात्र ने 28 परसेंट अंक प्राप्त किए, लोंडा 28 परसेंट अंक प्राप्त कर चुका तथा वह 55 अंकों से अनुत्तीर्ण रहा। अनुत्तीर्ण का मतलब है फेल हो गया, यानी बेचारे लड़के ने 28 परसेंट प्राप्त कर लिए लेकिन फिर भी वो 55 नंबरों से फेल हो गए, यानी 28 परसेंट में अगर 55 जोड़ देते हैं तो मिनिमम पासिंग मार्क्स बन जाता है। इसी परीक्षा में दूसरे छात्र ने सैंतीस परसेंट अंक प्राप्त किया। एक होशियार छात्र है भाई, इसने सैंतीस परसेंट अंक प्राप्त कर लिया और उत्तीर्ण होने के न्यूनतम अंकों में 17 अंक अधिक प्राप्त कर लिए, यानी अगर इसमें से 17 घटा देंगे तो अब ये भी न्यूनतम उत्तीर्णांक, ये भी न्यूनतम उत्तीर्णांक, तो दोनों हो गए दोस्त। अब देखो 28 परसेंट को इधर पहुंचाएंगे, सैंतीस परसेंट बड़ा है और 17 माइनस का है तो इधर 55 की तरफ पहुंचा देंगे, तो 55 और 17 कितना हो जाएगा भाई, बहत्तर हो जाएगा क्या? चेक कर लो, 5 और 7 12 के दो हासिल का एक, 5 और एक 6 और एक 7, ठीक है भाई। अब सैंतीस में से 28 माइनस का होगा तो 17 में से 8 गया तो भाई 9 बचा, और इधर कितना रह गया, हम्म नौ परसेंट, ना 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 एक सेकंड, हाँ तो नौ परसेंट बच गया। तो भाई नौ से एकम नौ, नौ अट्ठे बहत्तर। अब पूछ क्या रहा है थोड़ा देख लेते हैं।
उत्तीर्णांक क्या है? देखो यहाँ टोटल पूर्णांक नहीं पूछ रहा, परीक्षा का पूर्णांक जैसे यहाँ पूछा था ना, ऐसे नहीं पूछ रहा, उत्तीर्णांक उत्तीर्णांक पूछ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि भैया हम पहले तो टोटल पूर्णांक निकाल लेंगे, जो कि कितना हो जाएगा, 800 का हो जाएगा। अब उत्तीर्णांक पूछ रहा है यहाँ पर, तो उत्तीर्णांक के लिए क्या करेंगे, देखो 800 का 28% इसने लिया था तो 28% निकाल लेंगे, और फिर भी उसके 55 नंबर कम पड़ गए थे, मतलब 55 और जोड़ देंगे, तो ये हो गया मिनिमम उत्तीर्णांक। दो जीरो से दो जीरो उड़ गई, आठ अट्ठे चौसठ के चार हासिल का छह, आठ दूना सोलह और छह बाईस प्लस पचपन कितना हो गया प्यारे बच्चों, नौ सात दो, दो सौ उन्यासी कहीं आ रहा है क्या, ये आ रहा। तो ये हमारे दोनों क्वेश्चन भी सॉल्व हो गए। चलिए थोड़े दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस और कर लेते हैं, इनको मैं ऑरली समझाऊंगा, आपको कर लेना है और मेरे हिसाब से आप कर लोगे। चलिए थोड़ा सा मैं आज करवा के बता देता हूं। देखिए, किसी परीक्षा का उत्तीर्णांक 33% है। उत्तीर्णांक का मतलब होता है मिनिमम पासिंग मार्क्स, 33% है। अंशुल ने 160 अंक प्राप्त किए, परंतु वह 38 अंक से फेल हो गया। 160 तो उसने प्राप्त कर लिए बेचारे ने, अगर उसके 38 और आ जाते तो वो पास हो जाता, मतलब पास हो जाता मतलब 33% उसके बन जाती। तो ये किसके बराबर हो गया भाई, 33% के हुआ कि नहीं हुआ? अब जोड़ दो, आठ नौ एक, एक सौ अट्ठानवे बराबर 33% कटेगा क्या, 33 एकम 33 और 33 से 6 कट, बार कट गया, यानी 1% का मान 6 आ गया। तो बताओ अंशुल ने कितने प्रतिशत अंक प्राप्त किए? अब देखो भाई, यहाँ पहले तो कुल पूर्णांक बना लो, जो कि कितना हो गया, 600 का हो गया। अब टोटल पूर्णांक 600 का हो गया। अब ये पूछ रहा है कि भाई अंशुल ने कितने प्राप्त किए, तो अंशुल ने कितने प्राप्त किए थे, अंशुल ने 160 अंक प्राप्त किए। अब 160 अंक किसमें से प्राप्त किए भाई, 600 में से प्राप्त किए। तो ये पूछ रहा है कि कितने प्राप्त किए, मतलब percentage में पूछ रहा है, तो 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 0 से 0 कट गया, 2 से उड़ा दो 80 बार और ये उड़ गया 3 बार, तो तीन दूनी छह और छह ती अठारह और दो, तो यानी छब्बीस सही दो बटा तीन परसेंट कहीं आ रहा है क्या भाई, ये आ रहा है, तो ये हो जाएगा। थोड़ा सा घुमा के दे रखा था, लेकिन आपको घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है। इतने प्रश्न करने के बाद आपका दिमाग भी ऑटोमेटिक घूमेगा। चलिए आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न, आप कहो तो करवा दूं, आप कहो तो छोड़ दूं। आवाज आ रही है मन से, सर आप ही करवा दीजिए। चलो मैं ही करवा देता हूँ। अरे इजी हो गया यार, अब तो इतने प्रश्न कर लिया ना। प्रवीण ने किसी परीक्षा में 30% अंक प्राप्त किए, ठीक है। प्रवीण कितना प्राप्त कर रहा है भाई, 30% प्राप्त कर रहा है, परंतु वह 25 अंक से फेल हो गया। अब 25 अंक से फेल हो गया मतलब मैं इसमें से 25 घटाऊं कि जोड़ूं?
कम पड़ रहे हैं ना उसके, तो यानी 25 और आ जाते तो पास हो जाता। अब ये क्या बन गया, पास बन गया, मतलब मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स बन गए। उसी परीक्षा में सौरभ ने 45% अंक प्राप्त किए, उसी परीक्षा में सौरभ ने 45% अंक प्राप्त किए, जो उत्तीर्णांक से 20 अंक अधिक थे, मतलब इसमें से 20 अंक अगर घटा दोगे, 45% मार्क्स में से 20 नंबर आप घटा दोगे तो ये भी तो फिर मिनिमम क्वालिफाइंग बन गया ना। अब ये दोनों ही क्वालिफाइंग बन गए तो दोनों बराबर हो जाएंगे। 45 की तरफ ले आओ 30, अब 45 में से 30 गया तो इधर बचा 15%, और इस 20 वाले भैया को ले आओ भाई इधर, तो 25 और 20 ये प्लस का हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 45 बराबर 15 एकम 15, 15 ती 45, यानी 1% का मान निकल कर आ रहा है 3। तो बताओ परीक्षा का उत्तीर्णांक प्रतिशत क्या है। अब प्र-, देखो परीक्षा का उत्तीर्णांक प्रतिशत क्या है, तो पहले इसका पूर्णांक निकाल लो। 100% का मतलब कितना आ गया 300, यानी परीक्षा का टोटल पूर्णांक तो 300 है। अब ये पूछ रहा है कि उत्तीर्णांक प्रतिशत क्या है, तो भाई उत्तीर्णांक प्रतिशत हम निकाल लेंगे। देखो 300 का पहले तो निकालो 30%, तीस बटे सौ, फिर उसमें जोड़ेंगे 25, तो यही तो हमारा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है ना। तो डबल जीरो से डबल जीरो कट गई, तो ये हो गया तीन तिया नब्बे प्लस पच्चीस, कितना हो गया भाई 5 और 11। अब यानी 115 नंबर आने चाहिए थे 30 में से, तब जाके पास होता। तो ये कितने में से आने चाहिए थे, ये 300 में से आने चाहिए। तो परसेंटेज में पूछ रहा है तो दो जीरो से दो जीरो उड़ा देंगे, और उसके बाद थोड़ा ऊपर बढ़ते हैं, 3 का भाग दे दीजिए भाई, अ, तीन तिया नौ, दो बचे कितना हो गया आठ तिया चौबीस, एक बटा तीन, तो अड़तीस सही, सॉरी हाँ अड़तीस सही एक बटा तीन परसेंट उसका क्या है मिनिमम परीक्षा का उत्तीर्णांक है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा, मेरे हिसाब से फंटास्टिक लगा होगा और मजा आ गया होगा। और अब ये इस तरह के प्रश्न आपके लिए बहुत इजी हो गए होंगे। एक बार आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा से देख लीजिए, ताकि हमेशा के लिए आपका टंटा कट जाए इस तरह के प्रश्नों का। तो चैनल को सब्सक्राइब तो अब आप करोगे नहीं, तो आपकी इच्छा करो तो ठीक, ना करो तो ठीक, बस आपने ज्ञान ले लिया इतना ही बहुत है। चलते हैं, मिल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you, bye bye.